नमस्कार दोस्तों, श्वागत है आप लोगों का हमारे आचार जागिंद्र विस्रा चैनल में जय माता लक्ष्मी, जय होली का माता, तेरी सदा जय हो होली के दिन पहन लेना अपने गले में इस पेड की जड़को भाग आपका सात्मे आस्मान पर होगा, बंद किस्मत के ताले खुल जाएंगे जहां भी जाओगे, रुप्या पैसा दौलत पीछे पीछे आएगी पूरे साल इतना धन आएगा घर में की पूरा घर धन से भर जाएगा दोस्तों, हिंदो संस्कृति में कई तरह के पौरानिक मानता को महत दिया गया है कुछ ऐसे पेड पौधे होते हैं, जो काफी सुब और पवित्र माने गए हैं कुछ ऐसे पौधे होते हैं, जो कि हमारे जीवन में चल रही परेशानी को दूर कर देते हैं खास बात यह कि अगर इन पेड पौधों की होले के दिन अगर हम पूजा पाठ करते हैं बलकि ओशधी के रूप में भी प्रयोग करते हैं, होली के पावन परव पर तो ये कई प्रकार के बीमारी को ठीक करते हैं और बेद पुरारों में भी कई प्रकार के पेड़ पौधों का उलेख हैं, जैसे कि तुलसी का पौधा है, पीपल का पौधा है, लड़ जीरे का पौधा है, जिसे अपमार्ग कहते हैं, इसका बहुत ही ज्यादा अध्यात्मिक महत होता है, दोस्तों अगर आपने देखा भी चिमतकारिक शक्तिया होती हैं, जिसके दम पर कुछ समय में यानि की कम समय में आपको अच्छे प्रेणाम मिलते हैं, तो आज हम आप लोगों को होली की दिन के समय, यानि होली की दिन ताबीज में भर कर पहन लेना इस पौधी की जड़को, बंद किसमत के ताले खुल रुपया पैसा दौलत पीछे पीछे आएगी, मा लक्षमी कृपा बरसेगी, इस वीडियो में बताऊंगा, बड़े ध्यान से देखना, बड़े ध्यान से सुनना और समझना, तभी समझ में आएगा, होली का जो समय होता है, ये बहुत ही अच्छा दिन होता है, यानि कि इ रुपया पैसे की दौलत की आपकी प्राप्ति होगी, दोस्तों, साल दोजर 24 में होली का पावन परवे, 24 और 25 मार्च को है, होली का दहन 24 मार्च को रात्र में जलाए जाएगी, क्योंकि फालगुन पूर्मा किती थी, 24 मार्च को है, और होली का पावन तेवार जो रंग जो खेलते हैं, वो 25 मार्च को मनाया जाएगा, दोस्तों होली का दहन के दिन होली का मया को जला कर हम अपने घर के जितने भी नकरात्म कुर्जा हैं उन्हें नश्ट कर देते हैं और सकरात्म कुर्जा को प्राप्त करके ठीक होली का दहन के अगले दिन हम रंग खेल कर होली का पावन पर्व मनाते हैं दोस्तों इस बार होली के पावन परव पर कई सुभ सैयों का निर्मार हो रहा है अगर आप इस जड़ को धारन कर लेते हैं इस नव वर्स यन की होली के दिन तो मान के चलिए दोस्तों इन जड़ों को जो हम आपको बताएंगे इस वीडियो में अगर आप इन में से कोई एक जड़ धारन कर लेते हैं अपने गले में दोस्तों हमारे वीडियो में बताएंगे नियम के अनुसार तो फिर देखे आपके जीवन में बहुत ही चमतकारिक लाभ देखने को मिलेंगे ये पेड़ पौधों में बहुत ही ज़्यादा चमतकारिक शक्तियां बिद्धिमान र वाया है तो ये पेड़ पौधे होते हैं कहीं न कहीं धार्मिक दर्ष्टियों से ले लिजे चाहे अध्यात्मिक दर्ष्टियों से ले लिजे हमें फाइदा पहुचाने का काम करते हैं शर्व प्रतम तो आपको होली का दहन के दिन इस पेड़ की जड़ को आपको लाना है यानि कि होली का दहन की रात्रि को आपको इस पेड़ की जड़ को ले कराना है और फिर आप अगले दिन होली के पावन दिन ठीक होली का दहन के अगले दिन होली के पावन दिन आप इस जोजी का इश्मरन करके आप इसे होली के दिन अपने गले में धारन कर सकते हैं, अति उत्तम रहेगा, आपकी वड़िशारी मनोकामना पूरी हो जाएगी जिसको आप रात करना चाहते हैं। ये पेड़ पौधे ऐसे हैं कि इन पेड़ पौधें से आपको कोई भी बेकुप नहीं बना सकता है। होलिका दहन की रात्र को आपको इस पेड़ की जर को लाना है और आपको माता लक्ष्मी जी के ठीक पास आपको इसे रख देना है। की तावे की पीतल की तावीज है उसमें भी आप इसे भरकर धारन कर सकते हैं। दोस्तों आईए अब इस वीडियो में जानते हैं कौन सी वो चीज है, कौन सी वो पेर की जड़ है जिसे आपको खोली का दहन, खोली के दिन लाकर इसे तावीज में भरकर धारन करना है। दोस्तों ये जो जड़ हम बताएंगे इनमें से कोई भी एक जड़ लेकर आएं। तो आपको चमेली की जड़ को होली का दहन की रात्र को लेकर आना है। और इसे लाकर आप अगले दिन होली के दिन इसे आप चांदी की तावीज में जरूर अपने गले में धारन कर लें। दोस्तों पूजा पाट करके ही धारन करें अभी मंतरित करके धारन करें ये अलोकिक सक्तिया इसमें बिद्दमान रहे जाएंगी। साथी इसमें माता लक्षु क्रपा बर्षेगी, हनवान जी की क्रपा बर्षेगी। आप हमेशा निरोग रहेंगे। दोस्तों अगले क्रमी आता है लड़ जीरा यानि की जिसको हम चिर्चिरा कहते हैं, अपमार्ग कहते हैं, इसका कई नाम है। अपमार्ग कहा जाता है, संत महात्मा जो लोग होते हैं वो इसका प्रियोग करते हैं, अपमार्ग का बहुत ही सुब होता है, इसके खीर बना कर अगर 30 दिनों तक खाया जाए, तो हमारे सारीर से जो भी निगविटी होती है, वो दूर हो जाती है। जीरा अपमार्ग का यानि कि चिड़ चिड़ा की जड़ को लेकर आना है और इसे अच्छे से आपको गंगा जल से धोकर शुद्ध पानी से धोकर फिर इसमें गाई के दोत को थोड़ा सा छिड़काव कर दें हल्दी का टीका लगा कर फिर आप क्या करें तावीज में भर ले और तावीज में भर के इसे पहन ले दोस्तो अगर जो लोग बशी करना चाते हैं किसी को अपनी और समोहित करना चाते हैं उन्हें लगे कि उनका चेहरा दोसरों को आकर सित कर ले तो ऐसे लोग चिरचिड़ा अपमार्ग की जड़ है उसे लाकर धारन जरूर कर ले दोस्त के चार चांद लग जाते हैं आप माने या ना माने स्वेम हमने पहन कर देखा है इसके अद्बुद गुन दोस्तों अवश इशे धारर करें और लाइए इसके पहनने के बाद आपके नौ ग्रह की जो पीड़ा है सांत हो जाएगी नौ ग्रहों का साथ मिलना सुरू हो इसके फल निराले हैं बंद किसमत के ताले खोल देंगे दोस्तों अगली जड़ है पीपल की जड़ अगर पीपल की जड़ लेकर आते हैं दोस्तों पीपल की जड़ क्यूं हमने का क्यूंकि पीपल में समझत देवी देपताओं का बास होता है अगर आप इसे होली का दहन क रातरी इसकी जड़ लेकर आते हैं और होली के दिन इसे धारन करते हैं तो आपकी सोई किसमत भी साथ देने लगेगी इसे देव बृक्ष कहा गया है सभी देवी देपता माता लक्ष्मी स्वयम निवास करती हैं दोस्तों होली का दहन के दिन आप गूलर की जड़ जड़ आकर गड़ाया था तब जाके उनके नाखोनों की जो जलन है वो सांती हुई थी इसलिए गूलर के पेड़ को आशिरवात दिया था कि मैं हमेशा ही तुम पर निवास करूंगा और तुम्हारी जड़ को जो लेकर होली का दहन के दिन लेकर आकर धारन करेगा उसकी समझत मन जाका संचार करती हैं मातल लक्ष्मी भी दोस्तों अगला पेड़ है मदार का यानि कि जिसको हम आकरा कहते हैं आक का यानि कि आपको मदार की जड़ लेकर आना है जो पुराना मदार हो जैसे जो एक जारा बारा वर्स पुराना हो उसमें स्वेम गरेश जी की सूर की आकरत बन जाती है आपने देखा भी होगा मंदरों जो पुराने मंदर होते हैं उनमें लगा रहता है उसकी जड़ लेकर आएं और फिर इसे आप धारन करें बहुत इस्चुब होता है दोस्तों केले की जड़ अगर लेकर आएं केले की जड़ में स्वेम भागवान विश्व माता धारन करें भागवान नर्सिंग देव और इसमें आपको माता लक्ष्मी जी का अश्रवाद मिलेगा साथ ही साथ आपको होलिका मया भी प्रसंद होंगी दोस्तों माता लक्ष्मी बहुत ही प्रसंद होंगी या फिर आप चाहें तो होलिका देहन के दिन आप चाहें तो तोटके अपनी जगए होते हैं जड़ी बूटी की जो सक्तिया होती है अपनी जगए आप माने या ना माने वो अपनी जगए है लोग मानते हैं देखें तोने तोटके की दुनिया में विश्वास होना जरूरी है जो लोग मानते हैं उनके लिए भगवान हैं जो लोग नहीं आप धारन करते हैं, तो भाग आपका सात्मी आस्मान पर रहेगा, किस्मत में परिवर्तन होते हुए एक स्वैम आप देखेंगे, अध्यात्मिक उन्नती होगी, आप इसे अवश्य धारन करें, शदा आपको सुरक्षा ही प्रदान करेंगी ये जड़े, मित्र की भाती आपक काम करेंगी और आपकी मदद करेंगी, आपका हमेशा साथ देती हैं, तो ये थी एक छोटी सी जानकारी दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी का असिरवाद आपको उपर होलिका दहन की दिन प्राप्थ हो, और होलिका मया का असिरवाद आपको प्रेंट बाक्ष में जय होली का मया, जय होली माता और जय मालक्ष में जरू लिखे, साती भगवान विश्वों जी के कृपा प्राद करने के लिए वेडियो को लाइक करें और इसे ज़्यादा ज़्यार करें